नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस सीरीज में हम करने जा रहे हैं सेट 19 और जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट साइंस टेक्नोलॉजी और एंशिएंट आर्ट एंड कल्चर के टॉपिक्स। studyiq पर आप विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं सबके पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल @KapilLive से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे @KapilSikka का ट्विटर हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक हमें पढ़ना वो है नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीजेस का। देखो, यूएई ने सेवेंटी फोर्थ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली को अभी डिक्लेयर किया था जनवरी में। अब एग्जैक्टली था क्या, यहाँ पे world neglected tropical disease day जो है सेलिब्रेट करने की बात की गई है जनवरी 30 को। अब आप वर्ल्ड की नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीजेस जो हैं उसके नाम पे सेलिब्रेट करेंगे। एग्जैक्टली है क्या ये ट्रॉपिकल डिजीज? जैसे नाम सजेस्ट करता है, ट्रॉपिक्स पे या सब ट्रॉपिकल एरियाज में ये डिजीजेस बहुत प्रेवलेंट होती है। अभी जानेंगे कौन कौन सी डिजीज है। यूजुअली होता क्या, आप देखेंगे जितनी भी ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल कंट्रीज हैं वहाँ पे पावर्टी लेवल्स काफ़ी ज़्यादा हाई हैं। अब पावर्टी हाई होने की वजह से सैनिटेशन का एक बड़ा इशू है, एंड क्योंकि वहाँ का जो वेदर है वो बहुत कंड्यूसिव है मॉस्किटो ब्रीडिंग को लेके, सैनिटेशन के इश्यूज को लेके। पावर्टी है तो सैनिटेशन नहीं है, सैनिटेशन नहीं है तो मॉस्किटो ब्रीडिंग या फिर वाटर बॉर्न डिजीजेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि ये जो कंट्रीज हैं इनके ऊपर एक एडिशनल बर्डन रहता है over and above various other burdens जो पावर्टी से उनको मिलता है, वो है एक नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज। अच्छा, ये वो डिजीज होती हैं क्यों इनको नेग्लेक्टेड कहा जाता है, क्योंकि इन पर कोई ध्यान नहीं देता। अगर हम बात करें वर्ल्ड की इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की, हम बात करें दुनिया की और बाकी जो बड़ी बड़ी यूनाइटेड नेशन या फिर यूएस के बड़े बड़े एनजीओज हैं, फर्म्स हैं जो काम करती हैं इस इस फील्ड में, या फिर हम बात करें यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी सेक्टर की, तो ये नेग्लेक्टेड होती है, इन पर कोई ध्यान नहीं देना चाहता, क्योंकि देखो अफोर्डेबिलिटी काफ़ी बड़ी चीज़ होती है। अब अफोर्डेबिलिटी नहीं होने की वजह से फार्मास्यूटिकल कंपनीज जानती हैं कि अगर वो कोई प्रोडक्ट डेवलप भी कर लेंगी तो यहाँ पे वो चल नहीं पाएगा, कोई खरीदेगा नहीं, तो इसलिए ये नेग्लेक्टेड की लिस्ट में आ जाती हैं। अब कहा जाता है वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट एब्सोल्यूट बर्डन है लगभग इन 11 major non neglected tropical diseases की वजह से है। इंडिया ने काफ़ी एंटिटीज को हमने यहाँ पे एलिमिनेट कर दिया है, जैसे कि गिनी वर्म की हम बात करें, ट्रैकोमा की बात करें, यॉस की बात करें। आपको याद होगा बच्चों में काफ़ी बीमारियां होती थी पानी की वजह से। लेकिन अभी भी आप देखेंगे जो एरियाज हैं, मैक्सिको, ग्वाटेमाला, इक्वेडर, कोलंबिया, यहाँ पे आपको काफ़ी डिजीजेज इस तरह की मिल जाएंगी। तो उसके बाद छठ अगर आप देखेंगे पूरा का पूरा अमेरिका तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पे कंप्लीटली इफेक्टेड है और नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीजेस से। सदर्न अमेरिका की बात करें तो यहाँ पे भी आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा प्रिवलेंट है ट्रॉपिकल डिजीजेस। देन उसके बाद मालदीव्स, कंबोडिया, श्रीलंका देखेंगे, यहाँ पे भी ज़्यादा है। देन बाकी आप <clears throat> ऐसी कंट्रीज देखेंगे जो अफोर्डेबिलिटी जिनकी काफ़ी कम है, तो ये डिजीज़ काफ़ी ज़्यादा है। तो इसमें काफ़ी डिजीजेस आ जाती हैं। हम बात करें लिम्फेटिक फिलेरियासिस आ जाती है, रिवर ब्लाइंडनेस आ जाती है, सॉइल ट्रांसमिटेड ट्रैकोमा आ जाता है, ठीक है। देन उसके बाद हीलीमिथियासिस आ जाती है। तो ऐसी डिजीज़ हैं, इस पर कोई ध्यान नहीं देता, ये उन कंट्रीज़ में होती रहती हैं, ठीक है। और उसके बाद इनके लिए कोई प्रॉपर मेडिकेशन वगैरह अवेलेबल नहीं रहती। तो याद रखना है अब आपको कि इस पर भी अब दुनिया ध्यान देने की बात कर रही है, इसलिए इसके लिए हमने एक स्पेसिफिक डे जो है ये मार्क किया है।
दूसरी न्यूज़ आ रही है कोविड नाइन्टीन से, म्यूकर माइकोसिस काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आपने देखा था। एम्फोटेरेसिन बी का जो इंजेक्शन था वो अवेलेबल नहीं था। इनफैक्ट अवेलेबल इसलिए नहीं था क्योंकि एम्फोटेरेसिन बी का जो इंजेक्शन है वो बहुत ज़्यादा फंगल पेशेंट्स आपको देश में नहीं मिलते हैं, तो इसलिए इसके प्रोडक्शन बहुत मास लेवल पे नहीं होता। और सबसे बड़ी बात है वो बैचेज में इंजेक्शन लगता है, एक साथ तीस पैंतीस चालीस इंजेक्शन एक पेशेंट को दिया जाता है। ऐसे में अगर कोविड की वजह से इम्यून ऑर्डर, इम्यून डिसऑर्डर की वजह से या इम्यूनिटी वीक होने की वजह से हमारे कोविड पेशेंट्स को यहाँ पे म्यूकर माइकोसिस की प्रॉब्लम आ रही थी और इसी के चलते इसमें आपने देखा होगा कि जो एम्फोटेरेसिन बी का इंजेक्शन है उसकी शॉर्ट सप्लाई थी, ब्लैक मार्केटिंग हो ही रही थी। आप सब इस बात से अवगत हैं, जानते हैं थोड़ा सा इसके बारे में एग्जैक्टली था है क्या। इसे हम ब्लैक फंगस के नाम से काफ़ी लंबे समय से जानने लगे हैं, बहुत प्रेवलेंट हो गए। पहले हमें ये सारी चीज़ें पता नहीं होती थी, अच्छा व्हाइट फंगस ही हम देखते थे, ब्लैक फंगस करके भी एक प्रॉब्लम होती है। अभी इसके जो केसेस हैं ये <clears throat> काफ़ी लंबे समय से चलते आ रहे हैं। देखो फंगस क्या है, फंजाई जो है एनवायरनमेंट का ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। कहा जाता है सबसे पहले फंजाई ही आया था, ठीक है। अगर हम एवोल्यूशन की बात करें अर्थ पे तो फंजाई जो है one of the oldest evolved आप कह सकते हैं ऑर्गेनिज्म है। अब इस ऑर्गेनिज्म की जो प्रिवलेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है। हमेशा हमारे आसपास फंगस रहती है, लेकिन इस बार कोविड पेशेंट्स के साथ क्या था कि उनकी ऑलरेडी जो इम्यून सिस्टम था काफ़ी वीक था, तो ऐसे में वो फंगल इन्फेक्शन जो है वो बॉडी में और ज़्यादा या उसकी मल्टीप्लिकेशन काफ़ी फास्ट हो गई। अब यहाँ पे आप देखेंगे ब्लैक फंगस के केसेस जो हैं वो पहले से बढ़ते बढ़ते रहे, तो इसलिए इसको एपिडेमिक डिक्लेयर कर दिया गया एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 में। अब म्यूकर माइकोसिस की डेफिनेशन की अगर हम बात करें स्ट्रेट फॉरवर्ड कि Indian Council of Medical Research जो है उसने ये कहा है कि एक फंगल इन्फेक्शन है जो मेनली उन लोगों को <clears throat> इफेक्ट करता है जो बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड्स पे थे, जिनको कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स है, जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक है और उनकी बॉडी जो है इन पैथोजन से लड़ नहीं पाती। भाई फंगस है क्या, फंजाई है क्या, एक पैथोजन ही है। आपकी बॉडी में किसी भी तरह का एक्सटर्नल पैथोजन इंट्रोड्यूस होता है, बॉडी का इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होता है और वो अपनी जो भी उसने इम्यून सिस्टम में जो भी डेवलप किया होता है, जो भी एंटीजेंस उसने बनाए होते हैं, तो वो एंटीजेंस पैथोजेंस पे वार करने लग जाते हैं और एंटीजेंस पैथोजेंस को मार देते हैं। यही होता है इम्यून सिस्टम, एग्जैक्टली इसी तरह से वर्क करता है। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे अब किसी की बॉडी में पैथोजन गया, एंटीजन पहले ही नहीं था क्योंकि बॉडी काफी ज्यादा वीक थी, कोविड से लड़ लड़ के वीक हो गई थी, स्टेरॉइड्स <clears throat> के अनड्यू इन्फ्लुएंस में थी, कह सकते हैं अनड्यू इन्फ्लुएंस। तो एग्जैक्टली यहाँ पे <clears throat> ये जो ब्लैक फंगस के केसेस हैं इसलिए आपको बढ़ते दिखे। नॉर्मली आप देखेंगे ब्लैक फंगस इतनी ज़्यादा हानिकारक नहीं होती, लेकिन कोविड पेशेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हुई है। कॉमनली जो ब्लैक फंगस है ये एक ये टिश्यू को अफेक्ट करता है, नेक्रोज को इफेक्ट करता है और उसको ब्लैक कर देता है। तो बेसिकली क्या देखा गया कि नेजल से इसकी एंट्री होती है और आई और नेजल के बीच का जो चैम्बर होता है उसको इंपैक्ट करता है। तो इससे क्या होता है, एक सीवियर माइग्रेन, हेडेक जैसी प्रॉब्लम जो है पेशेंट को शुरू हो जाती है।
नेसल की वजह से उसको नेसल इश्यूज हो जाते हैं, आई की वजह से उसको दिखना बंद हो जाता है, काफ़ी लोगों की आंखें इसमें खराब हुई हैं। इसको आप देखेंगे पहले जाइगोमाइकोसिस भी कहते थे, ये सीरियस था बट रेयर फंगल इन्फेक्शन है, ये कुछ मोल्ड्स के थ्रू होता है जिनको मर्स्कोमाइसाइटिस कहते हैं। अब ये मोल्ड्स जो है एनवायरनमेंट में रहते हैं, सॉइल्स में रहते हैं, डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर में रहते हैं, लीव्स में, कंपोस्ट पाइल्स में, रॉटन वुड में रहते हैं। तभी पेशेंट्स को कहा जा रहा है कि अगर आप कोविड से रिकवर हुए हैं तो बाहर ना घूमें, ठीक है, बिना मास्क के ना घूमें, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे ना जाएं, गार्डन में ना जाएं जहां पे इसकी मात्रा अबंडेंस में इस तरह की फंजाई मिलती है। अब ये फंजाई बेसिकली आप देखेंगे जो बहुत ज़्यादा ब्लैक फंगस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, राइजोपस स्पीशीज है, म्यूकर स्पीशीज है, राइजोम्यूकर स्पीशीज है एंड सिंथेप्लास्ट्रम स्पीशीज है। ये जो स्पीशीज हैं ये इसके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं। यूजुअली लोग इस माइक्रोस्कोपिक फंगल या स्पोर्स के जब कॉन्टैक्ट में आते हैं डे टू डे, मैंने आप जैसे बताया ना, हम रोज इस तरह की फंगस के contact, white fungus, black fungus, yellow fungus, हम रोज इनसे मिलते हैं। लेकिन जब कोई कोविड पेशेंट होता है तो उसकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक होती है, तो ये पैथोजेंस, देखो हमारी बॉडी की ना पैथोजन से लड़ने की एक अपना immune system over the time develop हुआ होता है। इस बार का जो कोविड था, इस बार का क्या मतलब जो कोविड था वो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फॉर्म में था, मतलब हमारी बॉडी ने ऐसे पैथोजेंस देखे नहीं थे, इसीलिए वो ऑलरेडी उनसे लड़ने के लिए सारा इम्यून सिस्टम लगा चुकी होती है। आप ऐसा समझिए कि हम वॉर में गए और हमने अपने पूरे मैन मटेरियल को एग्जॉस्ट कर दिया और फिर एक नया सामने से प्रॉब्लम आ गया, तो वही प्रॉब्लम म्यूकर माइकोसिस थी। अब देखो इसमें <clears throat> आप इनहेलेशन से, इनोक्यूलेशन से, इंजेक्शन के थ्रू, इंजेक्शन से आप इंजेस्ट कर लिया, आपने खा लिया ऐसा फूड जिसमें ऑलरेडी फंगस लगी हुई थी। म्यूकर माइकोसिस कंटेजियस नहीं होता, एक से दूसरे में नहीं फैलता, लेकिन हाँ ये बेसिकली आप कहेंगे कि अगर एक फूड में है और उस फूड को तीन चार लोगों ने कंज्यूम कर लिया तो सबको ये प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, और डिपेंड करेगा इम्यूनिटी सिस्टम कैसी है। पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट में नहीं फैलता, एनिमल टू एनिमल कॉन्टैक्ट में नहीं फैलता। अब आप क्या क्या सिम्टम्स देखने थे? बेसिकली सिम्टम्स देखा गया, इसमें साइनस्टिटिस है, नेसल ब्लॉकेट है, जैसे मैंने आपको बताया, ब्लैकिश ब्लडी नेसल डिस्चार्ज है, वन साइडेड फेशियल पेन है, नमनेस है, स्वेलिंग है, ब्लैकिश डिस्कलरेशन है नोज का या पैलेट का, आंख के आसपास का एरिया जो है, देन थ्रोम्बोसिस है, नर्कोसिस है, ब्लर्ड विजन है, टूथेक है, चेस्ट पेन है। तो पूरा जो आपका फेशियल वाला जो पार्ट है, ब्रेन और फेस के बीच का जो पार्ट है, वहां पे ये काफी ज्यादा अटैक करती है। अब ट्रीटमेंट के लिए देखो, जैसा मैंने आपको बताया, एम्फोटेरिसिन बी सबसे ज्यादा फेमस यही ट्रीटमेंट के लिए। इसके बाद आप देखेंगे पोस्कानोजोल, देन उसके बाद इसाविकानोजोल, ये सब जितने भी जोल वाले जो फार्मास्यूटिकल्स होते हैं ये बेसिकली आपके फंजाई ट्रीटमेंट के लिए होते हैं। तो अब म्यूकर माइकोसिस को सर्जरी और इन्फेक्टेड टिश्यू को काटने से भी हटाए गए, लोग के ऑपरेशन जो है वो किए गए, ये आपने देखा। अदरवाइज बात कर लेते हैं फंगल इन्फेक्शन या फंगल इन्फेक्शन होता क्या है। देखो फंगस यूजुअली आपने देखा व्हाइट ही आपको हर जगह दिखती है, इसको कैंडियासिस कहते हैं, कैंडिडियासिस। अब इसको आप कैंडिडा भी कहते हैं। फंगस बेसिकली अटैक करती है, व्हाइट कलर डिस्चार्ज होता है और उसको व्हाइट फंगस कह देते हैं। सिमिलरली एक मोल्ड होता है येलो, जब डिस्चार्ज करता है येलो हो जाता है, येलो कलर का पस उसमें बनने लग जाता है। देन उसके बाद आप देखेंगे कि बहुत कॉमन मोल्ड है व्हाइट और येलो, ब्लैक जो था इस बार काफी ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी टाइप दिखा।
फंजाई की बात करें, चलो थोड़ा सा देख लेते हैं बायोलॉजी में भी फंजाई है क्या। देखो यूकैरियोट्स हैं ये, ये रिस्पॉन्सिबल है decomposition and nutrient cycle through environment, यानी ये एनवायरनमेंट का काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखो fungi per se is not wrong, जैसे मैंने कहा ना ह्यूमन इवोल्यूशन या अर्थ के इवोल्यूशन में, नेचर के इवोल्यूशन में फंजाई का रोल सबसे पुराना है। जितना भी डिकम्पोज मैटर होता है ऐसे, ठीक है, उसको उसको फर्दर उसको डिकम्पोज करके उसको एनवायरनमेंट में डिसॉल्व करने का एक काफी बड़ा इनका रोल होता है। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी हो सकते हैं, सिंगल सेल भी हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं अब इसमें क्या होगा, इनमें डिस्टिंक्ट मेम्ब्रेन्स होती हैं, न्यूक्लियस बाउंड होते हैं। फंजाई जो है एक सेपरेट किंगडम के नाम से जाना जाता है। यूकैरियोटिक किंगडम में आप देखेंगे प्लांटे, एनिमिलिया और प्रोस्टेटा में एक सेपरेट किंगडम में इनको हम पढ़ते हैं। इतना ही मैं जानना था इस टॉपिक पे। नेक्स्ट समझ लेते हैं tentative list of world heritage sites. Location क्या है with outstanding universal value. UNESCO लेके आई है आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू की कौन कौन सी साइट्स हैं, तो उसके एक टेंटेटिव लिस्ट जो है भारत में दी गई है। अब ये आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू का बेसिकली है कि कल्चरल और नेचुरल सिग्निफिकेंस उसका काफी ज्यादा है, एक्सेप्शनल है। ठीक है, तो यूजुअली हमने देखा हमारे जो टेम्पल्स हैं उसको इस सिस्टम में रखा गया। अब ये साइट्स हैं, इसको नॉमिनेट यूएसए यूनेस्को करती है। अब ये एक international treaty convention concerning the protection of world cultural natural heritage 1972 के तहत इसको अडॉप्ट किया गया था। ये इसका इंपॉर्टेंस है। अब कौन कौन से देख लेते हैं। आइकॉनिक रिवर फ्रंट की हम यहाँ पे बात करें टेंटेटिव लिस्ट में, देन उसके बाद हम देखेंगे और बाकी क्या है कि देखो आइकॉनिक रिवर फ्रंट है, हिस्टोरिक सिटी ऑफ वाराणसी। यहाँ पे क्या है, 84 स्टेप का घाट है, ठीक है, जो घाट है यूनिक घाट कहा जाता है, यूनिक टाइपोलॉजी है, आर्किटेक्चर उसका काफी बढ़िया है, फेमस भी है, आपने देखा ही होगा। तो दशमदेश घाट है, आपने देखा मणिकर्णा मणिकर्णिका घाट है। तो ये पूरा का पूरा <clears throat> जो घाट का एरिया है काफी फेमस है। इसकी आपने पिक्चर्स देखी होंगी बनारस के, आप बनारस में रहते हैं तो आपको बहुत अच्छी तरह पता भी होगा। अस्सी घाट, अस्सी तो काफी फेमस है, तो अस्सी घाट के ऊपर भी आपने देखा मूवीज वगैरह बनी हुई है। दशमदेश घाट काफी फेमस है, दशमेध। देन उसके बाद मणिकर्णिका है, पंचा पंचगंगा घाट है, देन आदि केशव घाट है। तो ये जो एरियाज हैं इसको भी हमने इस लिस्ट में रखा। अब साथ ही साथ देखो क्यों ये इंपॉर्टेंट भी हैं। इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे traditional wood making, toy making, sari चीजें भी, साड़ी है, मेटल वीविंग है, टेरिकोटा हैंडीक्राफ्ट है, इसके लिए भी ये काफी ज्यादा जाना जाता है। वैदिक वैदिक चैंटिंग के लिए जाना जाता है। तो देखो इस लोग कहाँ रखा हमने, आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू है, कल्चरल भी इसका सिग्निफिकेंस है, नेचुरल सिग्निफिकेंस भी है। इसी तरह से हमारे कुछ और मंदिर हैं, कांचीपुरम के टेम्पल हम देखेंगे, ये वेगावती रिवर पे है, हिस्टोरिक टेम्पल्स हैं। कांचीपुरम में कहा जाता है एक समय में हजार से ज्यादा टेम्पल्स थे, जिसमें लगभग 126 जो हैं बचे हैं। 108 शैवाइट शिव टेम्पल और 118 जो है वैष्णव टेम्पल्स। कांचीपुरम जो है वो पल्लवा डायनेस्टी की कैपिटल रही है सिक्स टू नाइन्थ सेंचुरी। यहाँ पे द्रविड़न स्टाइल के टेम्पल आर्किटेक्चर को बिल्ड किया गया था, जैसे आप ये देख रहे हैं द्रविड़न स्टाइल का आर्किटेक्चर है। अब यहाँ पे नॉमिनेशन में कौन कौन से टेम्पल्स हैं, ये आप देखेंगे कलाई संथा टेम्पल है, इसे पल्लवा किंग राजसिम्हा वन ने बनाया था, नरसिम्हा टू। देन उसके बाद ओल्डेस्ट स्ट्रक्चर है कांचीपुरम में, इसका सैंक्टम जो है आप देखेंगे यूनिक सिक्सटीन साइडेड शिवालिगा कार्व्ड हुआ हुआ है ब्लैक ग्रेनाइट से। उसके बाद एकम एकम बरेश्वरा टेम्पल भी है यहाँ पे। फाइव मेजर शिव टेम्पल्स में से एक है, पंचभूत स्थलम के नाम से रिप्रेजेंट करता है अर्थ को। आप यहाँ पे पांच में से अर्थ को रिप्रेजेंट करता है, जो पांच तत्व है उसके उसमें से अर्थ को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाता है। देन आप देखेंगे राजगोपुरम टॉलेस्ट है साउथ इंडिया का, याद रखिएगा जो टेम्पल का राजगोपुरम है इस टेम्पल का वो टॉलेस्ट है साउथ इंडिया में, और इसको विजयनगर किंग कृष्ण देवराय ने बनाया था। एक नोटेबल फीचर यहाँ पे है आईराम काल मंडपम, ठीक है, इसको कहा जाता है कि हॉलवे विद थाउजेंड पिलर्स, ठीक है, एक हॉलवे बनाया हुआ है जिसमें थाउजेंड पिलर्स हैं, उसी को आयराम काल मंडपम के नाम से जाना जाता है। वरदराजा पेरुमल टेम्पल है <clears throat> लॉर्ड विष्णु के नाम से, तो इंपॉर्टेंट चीजें हो जाती हैं। यहाँ पे आप देखेंगे हंड्रेड पिलर्स हैं, मंडप जो है हंड्रेड पिलर्स से बना हुआ है, विजयनगर किंग्स ने इसको बनाया था। देन उलागलंडा पेरुमल टेम्पल है, ये टेम्पल की अपनी यूनिक फीचर्स हैं, चार दिव्या देशम से बना हुआ है सेम कॉम्प्लेक्स में, जो कहीं और नहीं देखा जा सकता। कांचीपुरम की और बातें देख लेते हैं। देखो कांचीपुरम की सिल्क काफी फेमस है। टेम्पल के जो मोटे मोटिव्स हैं उसमें आप देखेंगे gopuram, peacock, nightingales, rudraksha beads, floral design, इन सबसे बने हुए हैं। साथ ही साथ यही चीजें आपको कांचीपुरम के <clears throat> जो आर्ट है, जो साड़ी आर्ट है, उसमें भी दिखती है। इसके अलावा एक और चीज हमें पढ़नी है, मेगालिथिक साइट ऑफ हीरे बेनकल। अब ये क्या है एग्जैक्टली? देखो हीरे बेनकल की जो साइट है लगभग 1000 मेगालिथिक बरियल स्ट्रक्चर्स यहाँ पे मिले हैं ग्रेनाइट पीक के, लगभग पच्चीस सौ साल पुराने हैं। क्या क्या यहाँ पे वैरायटीज हैं, यहाँ पे डोम्स हैं, क्रेन्स हैं, पैसेज हैं, चैम्बर्स हैं, तो कंप्लीट ग्रेनाइट के स्ट्रक्चर्स बने हुए, फिगर्स बनी हुई है। अब मेगालिथिक देख लेते हैं एग्जैक्टली क्या है। दो ग्रीक वर्ड से बना है, मेगा और लिथोस यानी स्टोन। मेगा मतलब लार्ज, लार्ज स्टोन से कार्व्ड आउट है। ये कंस्ट्रक्ट किए गए हैं बरियल साइट या कॉमेमोरेटिव मेमोरियल्स, ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। अब यहाँ पे क्या क्या मिला है, देखो हीरे बेनकल है कहाँ पे, कर्नाटका में। प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग्स मिली हैं यहाँ पे, ठीक है, तो डिस्कवर की गई हैं जहाँ पे ह्यूमन फिगर, हॉर्स राइडर, ये पूछा जा सकता है कि यहाँ पे कौन कौन सी चीजें मिली हैं, तो human figure, horse rider, battle axe आप देखेंगे, horse rider, battle axe in row of deers, bull with long horn, peacock etcetera. अब ये साइट एक एक्सेप्शनल इंसाइट आपको देती है रिचुअल प्रैक्टिसेस में आयरन एज में मेगालिथिक कल्चरल कैसे होता था, प्रोटो हिस्ट्री का आपको आयरन एज का एक आइडिया दे देती है कि अच्छा आयरन एज में इस तरह से रिचुअल्स जो है वो चलते थे। अब इन अब ये देखेंगे मेगालिथ्स कहाँ पे ज्यादातर आपको मिलेंगी, पेनिनसुलर साउथ में, डेक्कन प्लेटू में, विंध्याज में और नॉर्थ वेस्ट रीजन। ईस्टर्न और सेंट्रल में आपको ये नहीं मिलेंगी, ये आपको याद रखने वाली बात है।
देन आगे देखेंगे भेदा घाट, इसमें आप देखेंगे लमेता घाट, ये कहाँ पे एग्जैक्टली? ये भेदा घाट, लमेता घाट ये नर्मदा वैली में है, ठीक है। बहुत अच्छी जगह है, इसको ग्रैंड कैनियन ऑफ इंडिया भी कहा जा सकता है, कहा जाता है इनफैक्ट। भेदा घाट सिर्फ एक ऐसी रिवर है जहाँ पे नर्मदा, नर्मदा का जो कोर्स है वो 30 मीटर डीप जॉर्ज में कन्वर्ट होता है और यहाँ पे एक धुआंधार फॉल भी है, इस नैरो जॉर्ज से निकलता है, ठीक है। तो इसलिए इसको ग्रैंड कैनियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। पिक्चर में देखते हैं, देखने में लग नहीं रहा नर्मदा है और भारत है, ठीक है, लेकिन हमारा ही भारत है। और इस तरह से तभी कहा जाता है कि हम अगर हम अपने यहाँ पे टूरिज्म को प्रमोट करें तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ हैं, बहुत रिच आर्किटेक्चर है हमारे पास, रिच हेरिटेज है, रिच हमारे पास एनवायरनमेंट है अभी भी, तो यहाँ पे टूरिज्म जो है वो आप प्रमोट कर सकते हैं। तो देखने में लग ही रहा है आपको, ये नर्मदा रिवर है बीच में, ये ग्रैंड कैनियन है एरिजोना यूएस में, ठीक है। तो सिमिलरली इसी के लाइंस पे ये भी एक कैनियन है। अब भेदा घाट, लमेता घाट एग्जैक्टली क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। ये रीजनल मेटामॉर्फिन, मेटामॉर्फिज्म का एक एग्जाम्पल है। लाइमस्टोन की ये जो चट्टाने दोनों तरफ आप देख रहे हैं, लाइमस्टोन की चट्टाने देखने में पता चल रहा है। अब यहाँ पे डायनासोर के फॉसिल्स भी मिले थे नर्मदा वैली में। नर्मदा वैली की हम बात करें, अमरकंटक से निकलती है और वेस्ट में जाके ये अरेबियन सी में मर्ज हो जाती है। कहा जाता है कि कहा क्या जाता है एग्जैक्टली ये सबसे लंबी वेस्टर्न फ्लोइंग भारत की रिवर है, ठीक है। तो इसको वेस्ट की हम गंगा भी कह सकते हैं। अब ये इसी में आप देखेंगे इसी के बैंक्स पे सतपुड़ा टाइगर रिजर्व भी फॉल करते हैं। होशंगाबाद सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है, प्राइम एग्जाम्पल है सेंट्रल हाईलैंड इकोसिस्टम का, ये एरिया भी फेमस है। 70% इंडिया की जो टाइगर पॉपुलेशन है वो आपको यहीं मिलेगी सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में। 12% टाइगर हैबिटेट्स आपको मिलेंगे। इसको पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो है डिक्लेयर किया गया था 1999 में। तीन protected areas, Satpura national park, Bori sanctuary और पंचमढ़ी सेंचुरी इसके पार्ट्स हैं। सतपुड़ा के आर्कियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस भी यही है कि 55 रॉक शेल्टर्स हैं, लगभग 1500 से 10,000 साल पुराने वॉल पेंटिंग्स हैं। यहाँ पे एनिमल्स बने हुए वॉल पेंटिंग्स में, टाइगर, प्रोक्यूपाइंस, ठीक है, देन आप डियर देखेंगे, सब यहाँ पे क्राफ्टेड है, ठीक है। तो ये है इंपॉर्टेंस इस एरिया की, इस कल्चरल हिस्ट्री की। नेक्स्ट हमें देखना है मराठा मिलिट्री आर्किटेक्चर भी इस बार न्यूज में था। 14 फोर्ट्स हैं लगभग सेवनटीन सेंचुरी मराठा किंग छत्रपति शिवाजी के टाइम पे। इंपॉर्टेंट कौन कौन से, शिवनेरी फोर्ट कहा जाता है, यहाँ पे छत्रपति शिवाजी का 1630 में जन्म हुआ था। अलीबाग कुलाबा फोर्ट, ये आप देखेंगे ये अरेबियन सी में है। तो यहाँ पे ये फोर्ट इसलिए भी चूज किया गया था क्योंकि यहाँ से नेवल बेस छत्रपति शिवाजी चलाते थे। रायगढ़ फोर्ट कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी कंप्लीट हिस्ट्री में से कभी ऑक्यूपाई नहीं किया गया था। इस फोर्ट को मुगल से दूर रखा गया था क्योंकि शिवाजी ने ट्रीटी ऑफ पुरंदर जो है साइन कर ली थी और लॉन्गेस्ट ऑक्यूपाइड 26 साल उन्होंने यहाँ पे समय गुजारा था। ये जो नेटवर्क ऑफ फोर्ट्स है इसको इसलिए बनाया गया था क्योंकि जो वहाँ का टेरेन है, आप देखेंगे फोर्ट्स बहुत अच्छे हैं, टेरेन वहाँ का ऐसा है तो इन फोर्ट से एक एक्स्ट्रा एज मिल जाती थी कि क्योंकि फोर्ट्स हाइट पे होते थे और इससे जो सर्विलांस है वो काफ़ी ईजी हो जाता था और एनिमी बहुत जल्दी तक यहाँ पे नहीं पहुँच पाता था। गुरेला वॉरफेयर की बात करें, यहीं से गुरेला वॉरफेयर में मराठास काफ़ी ज़्यादा सक्षम हो गए थे क्योंकि वो टेरेन ऐसा था, वहाँ पे छुप के वार करने की जो टेक्निक्स थी, स्ट्रैटेजीज थी, वो अच्छे से डिवाइस कर पाते और बचपन से ट्रेनिंग मिलती थी। अब ये स्ट्रैटेजी जो है शिवाजी ने मराठा आर्मी को सिखाई भी और मुगल से कॉम्बैट करना काफ़ी आसान हो गया। इनफैक्ट आप देखेंगे यूरोपियन कोस्टल पावर्स भी हैं, उनको भी सी साइड पर रखना बहुत आसान हो गया इन फोर्ट्स की वजह से। फोर्ट्स न्यूज़ में थे इस बार मराठा मिलिट्री की वजह से, तो इसलिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि एग्जैक्टली कौन कौन से फोर्ट्स का हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है और किस तरह से ये एक स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस भी हमारे लिए लेके आए हैं। तो अगले सेशन में मिलते हैं, बाकी के जो बचे हुए टॉपिक्स हैं उसको डिस्कस करेंगे। मिलेंगे तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.